बच्चों, गति शब्द से तो आप भली-भांति परिचित होंगे, तो आइए कुछ ऐसे उदाहरण सोचें हमारे आसपास की वस्तुओं को देखकर जो गति में हो। यदि आप किसी कमरे में बैठे होंगे तो आपने ज़रूर उस पंखे के ब्लेड की गति को सोचा होगा, या फिर दीवार पे टंगी हुई सुई की गति को सोचा होगा, या फिर अपने कमरे से बाहर होंगे, आप सड़क पे होंगे तो आप ज़रूर बस का, ट्रक का, कार का, बाइक का चलना सोचे होंगे, या फिर पार्क में होंगे तो झूले का झूलना, या फिर आसमान में पंछियों का उड़ना, पेड़ का झुकना, फल का गिरना। ये सारे उदाहरण शायद आपके दिमाग में आए होंगे। पर फिर भी यदि मैं आपसे पूछूं कि गति क्या है, तो इस प्रश्न का आंसर देना आपके लिए शायद आसान नहीं होगा। तो आइए इस प्रश्न का आंसर करने के लिए हम वापस उन्हीं उदाहरणों के तरफ चलते हैं, इनका विश्लेषण करते हैं। जब आप सड़क पे खड़े थे और आपने गति करते हुए एक कार को देखा, चलते हुए कार को देखा, और उसी कार का उदाहरण तो आपने गति के रूप में लिया, तो क्या हुआ? वो कार आपके पास थी और आपसे दूर चली गई होगी, या तो दूर थी वो आपके पास आ गई होगी। इसका मतलब उस कार की स्थिति में परिवर्तन हुआ। आपने कुछ समय पहले उस कार को अपने पास देखा और कुछ समय बाद कार को अपने से दूर देखा। इसका मतलब गति में दो तथ्यों का बहुत इंपॉर्टेंस है, और वो है समय और दूसरा स्थिति। मतलब यदि कोई वस्तु समय के साथ-साथ अपनी स्थिति में परिवर्तन करे तो हम उसे गतिशील कहेंगे। बच्चों, आप किसी सड़क पर खड़े हैं और आपने उसके दोनों ओर लगे हुए पेड़ या पौधों को भी देखा होगा, वो आपको कैसे नजर आते हैं? अरे पेड़ और पौधे तो जड़ों से मिट्टी को पकड़े हुए होते हैं, तो निश्चित रूप से हम उसे स्थिर कहेंगे। लेकिन आप किसी बस में बैठे हैं और आगे की तरफ सड़क में बढ़ रहे हैं, जब आप खिड़की से बाहर देखें तो वही पेड़ पौधे आपको पीछे की तरफ चलते हुए नजर आते हैं। तो वो पेड़ पौधे वो तो ज़मीन से जड़ों से पकड़े हुए थे, लेकिन वो अचानक ही आपको गति करते हुए नजर आते हैं। तो क्या गति का कॉन्सेप्ट समझने के लिए केवल दो ही चीज़ काफ़ी है, समय और स्थिति, या इसके अलावा कुछ और भी है?
तो जब आप सड़क पर खड़े थे तो वो पेड़ पौधे आपको स्थिर नजर आ रहे थे, लेकिन जब आप बस में बैठ के आगे चलने लगे तो वही पेड़ पौधे आपको पीछे की ओर गति करने नजर आने लगे। इसका मतलब समय और स्थिति के साथ-साथ गति में अवलोकन बिंदु का भी बहुत महत्व है। मतलब आप उस वस्तु को कहाँ से देख रहे हैं वो कहलाता है अवलोकन बिंदु, या इसे हम निर्देश बिंदु के नाम से भी जानते हैं। यानी कि कोई वस्तु गति में कब कहलाती है? जब हम किसी वस्तु को निर्देश बिंदु के सापेक्ष समय के साथ-साथ स्थिति में परिवर्तन करता हुआ देखते हैं, और निर्देश बिंदु के सापेक्ष समय के साथ-साथ स्थिति में परिवर्तन नहीं होता तो वो वस्तु स्थिर कहलाती है। चलो एक और उदाहरण लेते हैं। आपके घर के आंगन में वही एक पेड़ है। आप रोज खिड़की खोलते हैं तो वो पेड़ आपको नजर आता है, तो आप उस पेड़ को क्या कहेंगे, किस अवस्था में कहेंगे? निश्चित रूप से आप उस पेड़ को स्थिर ही कहेंगे, क्योंकि आप रोज खिड़की खोलते हैं जब, तो वो पेड़ आपको वहीं पर नजर आता है। यानी कि आप कमरे से अवलोकन कर रहे हैं तो आपको वो पेड़ स्थिर नजर आ रहा है। लेकिन हम जानते हैं कि पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णी गति कर रही है, वो 24 घंटे में एक चक्कर लगा लेती है। और देखा जाए तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर भी गति कर रही है, घूम रही है, और वो साल भर में सूर्य का एक चक्कर लगा लेती है। जब हम पृथ्वी से बाहर जाकर देखें तो हम पाएंगे कि 24 घंटे में उस पेड़ की स्थिति चेंज हो गई है और वो वृत्तीय गति कर कर वापस अपनी स्थिति पर आ चुका है। और साल भर में देखें तो वो सूरज का भी एक चक्कर लगाकर आ चुका है। इसका मतलब गति का अध्ययन करने के लिए एक निर्देश बिंदु और समय के साथ-साथ स्थिति में परिवर्तन की आवश्यकता होती है। अब बात करते हैं बच्चों हम भौतिक राशियों की। भौतिक राशि किसे कहते हैं? वे सारी राशियां जिनका मापन किया जा सकता है, जिनको हम माप सकते हैं, वो कहलाती है भौतिक राशियां। अब बताइए किन-किन चीज़ों का मापन आप कर सकते हैं? लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, आयतन, द्रव्यमान, ताप, दाब, घनत्व, ज्योति तीव्रता, विद्युत धारा, ऐसी कई राशियां हैं जिनका मापन किया जा सकता है। तो ये कहलाती हैं भौतिक राशियां। हम उनका मापन कर रहे हैं, मतलब उन राशियों का एक परिमाण होगा, एक आंकिक मान होगा। अब इन भौतिक राशियों को हम दो भागों में बांटते हैं, एक अदिश राशि और दूसरा सदिश राशि। जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, अदिश यानी कि दिशा के बिना और सदिश यानी कि दिशा के साथ।
इसका मतलब मापन में एक और कॉन्सेप्ट भी छुपा होता है और वो है दिशा। जब हम किसी राशि में केवल आंकिक मान ही मापते हैं तो वो कहलाती है अदिश राशि। लेकिन जिन राशियों के मापन में दिशा का भी महत्व होता है वो कहलाती है सदिश राशियां। अदिश राशियों में सिर्फ परिमाण होता है, इसलिए इन राशियों का जोड़ घटाना, गुणा भाग साधारण बीजगणित के आधार पर ही किया जाता है, जो कि हम लोग पढ़ते आए हैं। लेकिन जब हम सदिश राशि की बात करें तो ये दिशा वाली राशियां होती हैं, इसलिए इनमें हम साधारण बीजगणित नहीं अपना सकते। इसमें गुणा भाग, जोड़ या घटाना करने के लिए हम सदिश बीजगणित का उपयोग करते हैं, जिसके बारे में आप हायर क्लासेस में अध्ययन करेंगे। अब आगे बात करते हैं हम दूरी की। दूरी शब्द ये भी आपके बोलचाल में प्रचलित है, आप भी आए दिन इस वर्ड का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि वो जगह बहुत दूर है, वो दूर थी इसलिए हम समय पर नहीं पहुंच पाए। इस प्रकार दूरी शब्द से भी आप परिचित हैं। पर इसको और डिटेल में समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आप इस P स्थिति पर हैं, एक जगह आपने ली है जहां पर आप P स्थिति पर खड़े हैं और आपको दूसरे स्थान पर जाना है जिसको हम दर्शा रहे हैं Q से। मतलब आपको P स्थान से Q स्थान तक पहुंचना है। P स्थान से Q स्थान तक पहुंचने के लिए मान लीजिए आपने इस रास्ते का इस्तेमाल किया जिसको हम A से प्रदर्शित कर रहे हैं, और इस रास्ते पर आप चले तो ए P से लेकर Q तक की दूरी आपने 50 किलोमीटर तय की। उसके बाद आपको किसी ने ये बताया कि इस स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने का एक और रास्ता था। मान लीजिए उस रास्ते को हम B से दर्शा रहे हैं और ये रास्ता केवल 40 किलोमीटर है। हम देख सकते हैं कि ये रास्ता उससे थोड़ा आसान नज़र आ रहा है। तो पहले रास्ते में जो दूरी थी वो 50 किलोमीटर की थी, दूसरे रास्ते में वही तय की गई दूरी 40 किलोमीटर की हो गई। अब मान लीजिए इससे भी शॉर्टकट रास्ता हम निकाल लेते हैं, यानी कि एक ऐसा रास्ता जो P से लेकर Q को डायरेक्ट जोड़ रहा हो, लंबवत दूरी हो, शॉर्टकट हो, और ये हो रहा है केवल 10 किलोमीटर। तो यहाँ पर हम देखेंगे P और Q अपने ही स्थान पर फिक्स है, लेकिन यदि हम अलग-अलग रास्ता तय करते हैं तो दूरी भी अलग-अलग हो जाती है, कभी 50, कभी 40, तो कभी 10।
तो इस प्रकार हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं, जो दो बिंदुओं के बीच में, दो स्थान के बीच में, दो स्थिति के बीच में दूरी होती है, वो तय की गई पथ की लंबाई पर निर्भर करती है। दूरी अदिश राशि है, इसमें दिशा का महत्व नहीं होता। इसलिए यदि हम देखें तो दूरी का मान सदैव ही धनात्मक होगा, क्योंकि जब भी भी हम किसी पथ की तय की गई लंबाई को निकालते हैं तो वो हमेशा एक आंकिक मान, एक परिमाण हमको प्राप्त होगा। इसलिए जो दूरी है वो अदिश राशि कहलाती है, जो कि सदैव ही धनात्मक होती है। अब हम बात करते हैं विस्थापन की। एक्चुअली विस्थापन भी दो बिंदुओं के बीच, दो स्थितियों के बीच की दूरी है, पर ये दो बिंदुओं के बीच की शॉर्टकट दूरी है, यानी कि न्यूनतम दूरी, या यूँ कह सकते हैं लंबवत दूरी। जब हम दूरी में दिशा लगा देते हैं, यानी कि निश्चित दिशा में तय की गई दूरी के बारे में अध्ययन करते हैं, तो वो कहलाता है विस्थापन। तो यहाँ से क्लियर है कि विस्थापन दो बिंदुओं के बीच की लंबवत दूरी है, यानी कि न्यूनतम दूरी है, और दूसरा उसमें दिशा भी है, या यूँ कहें हम कि विस्थापन एक सदिश राशि है। अब इसी उदाहरण को हम देखते हैं। P से Q तक तय की गई दूरी अलग-अलग थी, अलग-अलग रास्ते पर निर्भर कर रही थी। लेकिन यदि हम विस्थापन की बात करें तो P से लेकर Q तक के बीच में केवल एक ही लंबवत दूरी है और वो है 10 किलोमीटर की। इसका मतलब P और Q के बीच का विस्थापन 10 किलोमीटर होगा। लेकिन जैसे कि मैंने अभी बताया कि विस्थापन एक सदिश राशि है, इसमें दिशा का महत्व है। तो यहाँ पे ये निर्भर करता है कि हम P से लेकर Q तक नाप रहे हैं या Q से लेकर P तक नाप रहे हैं। मान लीजिए यदि हम P से लेकर Q तक नाप रहे हैं, ये शॉर्टकट डिस्टेंस, ये लंबवत दूरी कितनी थी? 10 किलोमीटर, तो हम लिखेंगे 10 किलोमीटर। लेकिन जब हम Q से लेकर P तक नापेंगे, यहाँ पर हमने दिशा को विपरीत कर दिया है, दिशा को बदल दिया है, तो आंकिक मान में तो कोई परिवर्तन नहीं होगा, आंकिक मान तो 10 किलोमीटर ही रहेगा, लेकिन दिशा बदल जाने के कारण हमको यहाँ पर दिशा का ज्ञात करवाना पड़ेगा। अब हम विपरीत दिशा के लिए ऋणात्मक चिन्ह का प्रयोग करते हैं। ध्यान रहे, भौतिकी में जब भी हम विपरीत दिशा को दर्शाएंगे तो पहले वाली दिशा की अपेक्षा उसके चिन्ह को परिवर्तित करेंगे। पहले हमने अगर धनात्मक चिन्ह लिया था तो बाद में हम ऋणात्मक चिन्ह का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर Q से लेकर P तक का विस्थापन हो जाएगा माइनस टेन किलोमीटर।
अब विस्थापन को और अच्छे से समझने के लिए हम एक अगला उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति है जो मॉर्निंग वॉक पर निकला है। ए स्थिति से उसने पूर्व दिशा में चलना शुरू किया, तीन किलोमीटर तक चला, बी पोजीशन पे पहुंचा और उसके बाद उसने रास्ता परिवर्तित कर दिया और आठ किलोमीटर उत्तर की ओर चलने लगा। वो पहुंचा सी पोजीशन पर और उसके बाद उसने अपनी दिशा को चेंज कर दिया और पश्चिम दिशा की ओर तीन किलोमीटर चला। मतलब इस प्रकार का रास्ता उसने कुछ तय किया। अंतिम उसकी स्थिति थी डी। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इस रास्ते में इस व्यक्ति के द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी। जैसा कि हम जानते हैं कि दूरी तय की गई पथ की लंबाई होती है, तो यहाँ पर दूरी हो जाएगी three plus eight plus three, यानी कि टोटल 14 किलोमीटर। जबकि यहाँ पर हम विस्थापन ज्ञात करें, यानी कि ए और डी के बीच की लंबवत दूरी, तो ये लंबवत दूरी निश्चित रूप से 8 किलोमीटर ही होगी। और उसमें भी यदि हम ए से डी विस्थापन निकाल रहे हैं और उसे हम 8 किलोमीटर ले रहे हैं, तो जब डी से ए निकालेंगे तो वो माइनस एट किलोमीटर हो जाएगा। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति एक सर्कुलर पार्क पे घूम रहा है। उसने पी पोजीशन से चलना शुरू किया और इस वृत्तीय पथ पर घूमते घूमते वो क्यू पोजीशन पर आ गया और वो क्यू पोजीशन वो पी पोजीशन ही थी। मतलब वो जहां से चलना शुरू किया था एक गोल चक्कर लगाकर वहीं पर ही आ गया। अब बताइए इसमें इस व्यक्ति द्वारा तय की गई दूरी कितनी होगी? यदि हम देखें तो इस व्यक्ति द्वारा तय की गई दूरी इस वृत्तीय पथ की परिधि होगी, क्योंकि उसके द्वारा तय की गई लंबाई इसी वृत्त का एक चक्कर ही है। तो यहाँ पर ये वृत्त की परिधि इसके द्वारा तय की गई दूरी होगी, यानी कि हम फॉर्मूले के रूप में देखें तो टू पाई are, जहाँ आर इस वृत्त की त्रिज्या होगी। अब इसका विस्थापन कितना होगा? जैसा कि हम जानते हैं विस्थापन शॉर्टकट दूरी है, लंबवत दूरी है, और ये व्यक्ति जहां से शुरू किया था ये उसी बिंदु पर पहुंच गया। इसका मतलब इसने कोई भी विस्थापन नहीं होगा या इसके द्वारा तय किया गया विस्थापन शून्य होगा। तो इस प्रकार हमने कुछ उदाहरणों के जरिए दूरी और विस्थापन में अंतर समझने की कोशिश की। आइए हम देखते हैं कि दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है। पहला हम देखें तो दूरी दो बिंदुओं, दो स्थिति के बीच में तय की गई पथ की लंबाई पर निर्भर करती है, जबकि विस्थापन दो बिंदुओं, दो स्थितियों के बीच की न्यूनतम दूरी होती है।
दूरी अदिश राशि है, जबकि विस्थापन सदिश राशि है। दूरी हमेशा धनात्मक होगी और विस्थापन, जैसे कि हमें उदाहरणों में देखा, ये धनात्मक भी हो सकता है, ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। किंतु दूरी और विस्थापन दोनों का एसआई मात्रक एक ही होगा। दोनों को हम मीटर में ही नापते हैं और जो मात्रक हम दूरी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि किलोमीटर, सेंटीमीटर, डेसीमीटर, जो भी, वो सारा मात्रक हम विस्थापन के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। अब बच्चों, हम एक सारणी देखते हैं जिसमें दो अलग-अलग बसों के द्वारा तय की गई दूरी के आंकड़े हैं। ये दोनों ही बस सुबह 9 बजे चलना शुरू हुई और इनके जो आंकड़े हैं वो दस बज के पंद्रह मिनट तक दिए गए हैं। बस ए और बस बी दोनों 9 बजे तक 10 किलोमीटर की दूरी तय कर चुके थे। 10:15 पर बस ए 60 किलोमीटर की दूरी और बस बी 52 किलोमीटर की दूरी पर पहुंची। अब इस सारणी को देखकर आप मुझे ये बताइए, दोनों बसों में कौन सी बस तेजी से गति कर रही होगी? निश्चित रूप से बस ए की गति तेज होगी, यानी कि बस समय के साथ-साथ तेजी से अपनी स्थिति में परिवर्तन कर रही होगी बस बी की तुलना में। और दूसरे शब्दों में हम कहें तो बस ए का चाल अधिक होगा और बस बी की चाल कम होगी। अब ये चाल क्या है? जो चाल शब्द मैंने बोला वो डिपेंड कर रहा है दूरी पर। मतलब जब हम किसी वस्तु का चाल बताते हैं तो समय के साथ-साथ उसके द्वारा तय की गई दूरी पर संबंध स्थापित करते हैं। यदि समय के साथ-साथ तय की गई दूरी अधिक है तो वस्तु का चाल अधिक होगा। समय के साथ-साथ वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी कम है तो वस्तु का चाल भी कम होगा। तो इस तरीके से हम देखें, चाल का सूत्र होता है दूरी बटे समय अंतराल। और यदि इसका एसआई मात्रक निकालें तो हम देखते हैं दूरी का एसआई मात्रक होता है मीटर और समय का एसआई मात्रक होता है सेकंड। तो चाल का मात्रक होगा मीटर प्रति सेकंड। वैसे हम चाल को किलोमीटर प्रति घंटे में भी मापते हैं, क्योंकि कुछ सवाल हमारे पास ऐसे होते हैं जिनमें वस्तु के द्वारा घंटों में तय की गई दूरी किलोमीटर में दी जाती है, इसलिए इसका मात्रक हम किलोमीटर प्रति घंटा भी लेते हैं।
अब इसी आंकड़े को हम और ध्यान से देखते हैं। हम देख सकते हैं कि जो बस ए है वो हर 15 मिनट में एक बराबर दूरी तय कर रहा है। 9 बजे 10 किलोमीटर दूरी तय किए थे, 9:15 को 20, 9:30 को 30, यानी कि हर 15 मिनट में 10-10 किलोमीटर की दूरी तय कर रहा है। जबकि बस बी की बात करें तो ये 9 बजे 10 किलोमीटर थी, 9:15 पर 18, 9:30 पर 25 किलोमीटर। इसका मतलब इसके द्वारा तय की गई दूरी असमान है। और जब किसी वस्तु द्वारा निश्चित समय अंतराल में तय की गई दूरी एक समान हो तो उसे हम एक समान गति कहते हैं, और तय की गई दूरी असमान हो तो हम उसे असमान गति के नाम से जानते हैं। जब वस्तु एक समान गति तय करता है तो उस वस्तु का चाल भी एक समान होता है, और जब वस्तु असमान गति करता है तो उसका चाल भी असमान होता है। तो हम बस ए की बात करें, 9 बजे से 9:15 के बीच में इसका चाल कितना होगा? यदि हम इसका कैलकुलेशन करें तो इसके द्वारा तय की गई दूरी है 10 किलोमीटर और समय है 15 मिनट। यदि हम सूत्र लगाएं तो चाल का फॉर्मूला होता है दूरी बटे समय अंतराल। दूरी में हम लिखेंगे 10 किलोमीटर और यहाँ पर 15 मिनट को हम लिखेंगे वन बाई फोर घंटे, यानी कि एक चौथाई घंटा। और इस प्रकार जब हम सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा 40 किलोमीटर प्रति घंटा। वैसे ही 9:15 से 9:30 के बीच में भी देखें तो बस ए की चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटा ही रहेगी, क्योंकि इसके द्वारा निश्चित समय में तय की गई दूरी भी निश्चित ही है। और यदि हम बस बी की गति को देखें तो यहाँ पर बस बी 9 बजे 10 किलोमीटर की दूरी तय की थी और 9:15 पर 18 किलोमीटर तक पहुँची। इसका मतलब 15 मिनट में इस 8 किलोमीटर की दूरी तय की। तो इसका चाल फॉर्मूला वही है, दूरी बटे समय अंतराल, तो होगा आठ बटे एक बटे चार, और इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये मिलेगा 32 किलोमीटर प्रति घंटा। जबकि हम 9:15 से 9:30 के बीच में देखें तो इसने टोटल 7 किलोमीटर की दूरी तय की है। 18 से 25 यदि हम देखें तो टोटल 7 किलोमीटर होते हैं, तो 15 को हम एक बटे चार से भाग देंगे तो ये आएगा 28 किलोमीटर। मतलब हर 15 मिनट के अंतराल में हम देखें तो इसकी चाल अलग-अलग है।
यानी कि ये बस असमान चाल से गति कर रही है। तो जब कोई वस्तु असमान गति करे, उसका चाल भी असमान होगा। उस कंडीशन में हम दो चीज़ ज्ञात कर सकते हैं। एक तो हर क्षण पे उसका चाल निकाल सकते हैं, जिसको हम लोग तात्क्षणिक चाल बोलते हैं, या फिर हम लोग बीच के जितने भी समय अंतराल है उसको इग्नोर करके स्टार्टिंग और आखिरी तय की दूरी को लेकर उसका औसत चाल निकालते हैं। तो औसत चाल का फॉर्मूला होता है वस्तु द्वारा कुल तय की गई दूरी अपॉन कुल समय या फिर समय अंतराल। किसी वस्तु का चाल यानी कि स्पीड उस वस्तु द्वारा निश्चित समय अंतराल में तय की गई दूरी होती है, जिसमें दिशा का कोई महत्व नहीं होता। लेकिन इसी में यदि हम दिशा को महत्व दें तो ये एक नई राशि बन जाती है जिसे हम कहते हैं वेग यानी कि वेलोसिटी। तो यूँ कहें हम कि वेलोसिटी यानी कि वेग किसी भी वस्तु द्वारा निश्चित समय अंतराल में निश्चित दिशा में तय की गई दूरी है। और सूत्र अनुसार हम देखें तो वेग बराबर होगा निश्चित दिशा में तय की गई दूरी अपॉन समय अंतराल। और निश्चित दिशा में तय की गई दूरी को हम कहते हैं विस्थापन। तो वेग का सूत्र हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, विस्थापन बटे समय अंतराल। इसका भी ऐसा ही मात्रक वही होगा जो कि चाल का था, यानी कि मीटर प्रति सेकंड। क्योंकि हम यहाँ पर एक दिशा की बात कर रहे हैं, यानी कि एक दिशा वाली राशि की, तो वेग भी सदिश राशि है। इस प्रकार हम देखें कि वेग और चाल में क्या अंतर है। तो चाल किसी भी वस्तु द्वारा निश्चित समय अंतराल में तय की गई दूरी है, जबकि वेग निश्चित समय अंतराल में निश्चित दिशा में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी है, यानी कि चाल बराबर दूरी बटे समय अंतराल, जबकि वेग बराबर विस्थापन बटे समय अंतराल। चाल एक अदिश राशि है, जबकि वेग सदिश राशि है। चूँकि चाल एक अदिश राशि है, इसलिए गति करते हुए वस्तु का चाल हमेशा धनात्मक होगा और विस्थापन धनात्मक भी हो सकता है, दिशा बदल जाने पर ऋणात्मक भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। अब बच्चों, हम गति को ग्राफ के रूप में दर्शाने की कोशिश करते हैं। ये ग्राफ से जुड़े हुए क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे। क्योंकि जब हम गति की बात करते हैं तो ये समय और दूरी के बीच में संबंध होता है। तो जब हम ग्राफ भी बनाएंगे तो एक अक्ष में हम समय लेंगे और दूसरे अक्ष में हम दूरी को रिप्रेजेंट करेंगे।
हम जानते हैं ग्राफ बनाने के लिए दो अक्ष चाहिए होते हैं, x और y। हम x अक्ष में समय को निरूपित करते हैं और y अक्ष में हम दूरी को दर्शाते हैं। मान लीजिए ये आंकड़ा आपके घर से लेकर आपकी विद्यालय तक की ही दूरी तय करने का है। आप घर से लेकर विद्यालय तक की बहत्तर मीटर की दूरी 12 मिनट में तय करते हैं। पहले दो मिनट में आपने 12 मीटर तय किया, अगले दो मिनट में आपने 24 मीटर तय किया, अगले दो मिनट यानी कि 6 मिनट में आपने 36 मीटर तय किया। इस प्रकार 12 मिनट में आप बहत्तर मीटर की दूरी तय करते हैं, जो आंकड़ा हमको नज़र आ रहा है। अब इसका ग्राफ बनाया जाएगा। ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले दो अक्षों की ज़रूरत पड़ती है, वो हमने बना लिया। साथ-साथ पैमाने की ज़रूरत पड़ती है। हम जानते हैं अगर ग्राफ पेपर आप देखें तो इसमें खांचे बने होते हैं। बारीक 10 खांचों का यानी कि एक सेंटीमीटर का एक बड़ा खांचा होता है, एक बड़ा ब्लॉक होता है। उसी बड़े-बड़े ब्लॉक को हम अपनी सुविधा के अनुसार बनाया जा सकता है, लेकिन जनरली हम लोग यही करते हैं, बड़े-बड़े ब्लॉक को ही हम लोग मार्क करते जाते हैं और एक बड़ा ब्लॉक एक सेंटीमीटर को होता है। तो यहाँ पर हम ग्राफ बनाने के लिए एक्स अक्ष में एक सेंटीमीटर बराबर दो मिनट लिए हैं, जबकि वाई अक्ष में एक सेंटीमीटर बराबर हमने 12 मीटर लिया है। और इसी प्रकार अब हम दोनों अक्षों में समान दूरी पर इन्हीं खांचों को अगर मार्क करते जाएं तो एक्स अक्ष में दो, चार, छः, आठ इस प्रकार हम 12 तक मार्क करेंगे और वैसे ही वाई अक्ष में दूरी के लिए हम 12, 24, 36 इस प्रकार 72 तक मार्क करते जाएंगे। और जब इन बिंदुओं के आधार पर ग्राफ बनाया जाएगा तो ये ग्राफ एक सरल रेखा होगी। ये ग्राफ कुछ इस प्रकार बनेगी जो कि x अक्ष में झुकी हुई होगी, या यूं कहे कि सरल रेखा के रूप में होगी जिसका कुछ ना कुछ ढाल x अक्ष के साथ देखने को मिलेगा। अब इस ग्राफ से हमको वस्तु का चाल ज्ञात करना है, क्योंकि आंकिक प्रश्न इसी प्रकार के आते हैं जो ग्राफ से जुड़े होते हैं। इस ग्राफ के द्वारा आपको किसी वस्तु का चाल ज्ञात करना है। चाल का फॉर्मूला होता है दूरी बटे समय अंतराल। किसी एक निश्चित समय अंतराल पर हम चाल निकालना चाहते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पर ए से बी बिंदु के बीच में चाल निकालना चाहते हैं, तो सबसे पहले हम इस ए बिंदु से एक लंबवत रेखा एक्स अक्ष पे खींचेंगे और उसी ए बिंदु से एक लंबवत रेखा हम वाई अक्ष पे खींचेंगे। सेम वैसे ही बी बिंदु से भी एक लंबवत रेखा एक्स अक्ष पे और दूसरी लंबवत रेखा हम वाई अक्ष पे खींचेंगे, ताकि वो जो ए और बी बिंदु के एक्स और वाई कोऑर्डिनेट यानी कि एक्स अक्ष के मान और वाई वाई अक्ष के मान हमको प्राप्त हो सके। यहाँ पर हम देखें कि एक्स अक्ष में ये जो ए बिंदु है वो एक निश्चित बिंदु पर टच कर रहा है। इसको मान लीजिए मैं लेती हूँ T1 और बी बिंदु भी एक्स अक्ष को एक निश्चित जगह पे टच कर रहा है जिसको मैं लेती हूँ T2। वैसे ही वाई अक्ष पे हम देखें तो ए द्वारा जो लंबवत रेखा डाली गई है वो दर्शाते हैं हम S1 से और बी द्वारा जो रेखा लंबवत रेखा वाई अक्ष को टच करी उसको दर्शाते हैं हम एस, एस टू से। अब जो चाल का फॉर्मूला होता है दूरी, दूरी मतलब दो बिंदुओं के बीच का अंतर। ए और बी बिंदु के बीच का अंतर निकालना है तो ये हम वाई अक्ष में देखेंगे क्योंकि वाई अक्ष ही दूरी को दर्शा रहा है। तो ये दूरी हो जाएगी S two minus S one. और वैसे ही समय अंतराल निकालना है तो हम एक्स अक्ष के बीच का अंतर देखेंगे। यहाँ पर T1 और T2 के बीच का अंतर देखेंगे तो हम समय अंतराल की जगह लिखेंगे T2 two minus T one. तो इस प्रकार चाल का फॉर्मूला हो जाएगा S two minus S one upon T two minus T one. दूरी थी यानी कि S two minus S one के बीच का अंतर 12 है और T two minus T one के बीच का अंतर 2 है। तो 12 अपॉन टू करेंगे तो आंसर आ जाएगा 6। तो इस पर्टिकुलर ग्राफ में यदि हम देखें तो वस्तु की जो चाल होगी वो 6 मीटर प्रति मिनट होगी, यानी कि बच्चे ने घर से लेकर स्कूल तक की दूरी 6 मीटर प्रति मिनट की चाल से तय की है। अब इसी ग्राफ में हम देखें तो जो चाल है ये दूरी बटे समय अंतराल है। दूरी हमने किस अक्ष में निकाला? वाई अक्ष में, और समय हमने एक्स अक्ष में निकाला। और जब हम वाई अक्ष का एक्स अक्ष के सापेक्ष परिवर्तन लेते हैं तो ये परिवर्तन कहलाता है ढाल। यानी कि हम किसी एक समान गति करते हुए वस्तु के ग्राफ से केवल उसका ढाल निकाल लें तो हम उस वस्तु के चाल की गणना कर सकते हैं।